Literature Matrix, हमने बहुत सारा मटेरियल अपने Literature Review के लिए पढ़ा और उसमें से मुंतखब कर लिया कि ये वाले पेपर्स या ये किताबें या ये आर्टिकल्स जो हैं ये मेरे Literature Review में काबिल इस्तेमाल हैं, यानी मेरे टॉपिक से मुतल्लिक हैं। अब अगर मेरे पास इस तरह के 50 या 100 डिफरेंट पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन पड़े हों तो उनमें से सेंस डेवलप करना, एक को पढ़ते वक्त, पढ़ने के बाद दूसरे को पढ़ते वक्त ये याद रखना कि पहले में कौन सी चीज़ रेलेवेंट थी, यहाँ से कौन सी चीज़ पहले वाली इंफॉर्मेशन से कनेक्ट होती है, ये बड़ा टफ जॉब होता है। आप मटेरियल पढ़ते चले जाते हैं और पीछे वाला मटेरियल जो पढ़ा होता है उसको दूसरे से कनेक्ट करना एट टाइम्स मुमकिन नहीं रहता। सो आप जो एक उसके ज़रिए से एक ओवरऑल पिक्चर डेवलप करना चाहते हैं अपने फील्ड में आपसे पहले किए गए काम के मुतल्लिक, वो बनाना खासा चैलेंजिंग जॉब हो जाता है। इस जॉब को आसान करने के लिए लोगों ने मुख्तलिफ़ टेक्निक्स बनाई। उनमें से एक टेक्निक जो अमूमन इस्तेमाल की जाती है, जिसको आप Literature Matrix का नाम देते हैं, असल में ये एक टू वे चार्ट का नाम है। इस टू वे चार्ट में आप वाई एक्सिस के ऊपर लोगों के नाम या पब्लिकेशंस के टाइट के ऑथर्स और ईयर्स लिख लेते हैं और एक्स एक्सिस के ऊपर आप उन वेरिएबल्स के नाम लिस्ट कर लेते हैं जिन वेरिएबल्स के अगेंस्ट आप इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। इस तरीके से आपके पास एक ग्रिड बन जाती है, जो ग्रिड आपको इन्फॉर्म एक नज़र में इन्फॉर्म करती है कि मुख्तलिफ़ पेपर्स में जो आपने पढ़े या मुख्तलिफ़ किताबों में, आर्टिकल्स में, मैगज़ीन आर्टिकल, न्यूज़पेपर आर्टिकल, जो कुछ भी आपने पढ़ा, उन पीसेस ऑफ राइटिंग्स में और आपके इंटरेस्ट के वेरिएबल्स में इनमें कौन कौन सी इंफॉर्मेशन किस किस जगह पे है और कौन सी इंफॉर्मेशन किस से मिलती है और किस से नहीं मिलती। अगर आप इसकी शक्ल देखना चाहें तो कुछ इस तरह से भी हो सकती है। मुख्तलिफ़ शक्लों में ये मैट्रिक्स बनते हैं मुख्तलिफ़ प्रेफरेंसेस के साथ। तो मैंने दो मिसालें यहाँ आपके सामने सिर्फ रखी ताकि आप इसका एक आइडिया हो सके, लेकिन ये दो सूरतें मुकम्मल नहीं हैं, इसके अलावा कोई और सूरत में भी ये मैट्रिक्स बन सकता है। मसलन जो आपके सामने इस वक्त मैट्रिक्स है, जिसको मैंने मैट्रिक्स वन कहा, अगर आप इस पर गौर करें तो वर्टिकली देखिए ऑथर्स के नाम लिखे हुए हैं, हुसैन, आबिद, जाहिदा खान, ये वो लोग हैं जिन्होंने ये पेपर्स लिखे, ऑथर्स के नाम आ गए।
फिर उसके बाद अगले कॉलम में उनका ईयर ऑफ पब्लिकेशन लिखा ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके कि ये इंफॉर्मेशन कितनी करंट है, कितनी ताज़ा है, कितनी फ्रेश है, बहुत पुरानी तो नहीं है। तो आपने ईयर ऑफ पब्लिकेशन लिख लिए और फिर उसके बाद आप देखें तो पांच वेरिएबल्स हैं जो हॉरिजॉन्टली लिखे हुए हैं। इन पांच वेरिएबल्स को मैंने ख़ुद चूज़ किया अपने रिसर्च टॉपिक को ज़हन में रखते हुए। मैंने उसके की वर्ड सामने रखे जो अमूमन वेरिएबल्स होते हैं, सब्जेक्ट होता है या आप उसकी जो लोकेशन से रिलेटेड या आप कह लीजिए यूनिवर्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो लिखते हैं। तो इसमें देखिए एकेडमिक अचीवमेंट, प्रोबेबली जिसने ये मैट्रिक्स डिज़ाइन किया उनकी रिसर्च में एकेडमिक अचीवमेंट एक वेरिएबल था, सोशल एडजस्टमेंट एक और वेरिएबल था, एटीट्यूड टू चेंज ये शायद फिनोमेना है जिसको स्टडी किया जा रहा है, और स्कूल काउंसलर्स वो लोग हैं जिनके बारे में ये सारी रिसर्च होनी है। और फिर उसके बाद आपने आखिर में कि उन्होंने आपके इन वेरिएबल्स के अगेंस्ट उस रिसर्च ने क्या सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए या नहीं किए। तो हमने एक लिस्ट ऑफ वेरिएबल्स बना ली, एक तरफ ऑथर्स के नाम लिख लिए, ईयर्स डाल दिए ताकि पता चले कौन सी इंफॉर्मेशन कितनी फ्रेश है, और उसके बाद आगे उसके अगेंस्ट मसलन अचीव पहला जो है हुसैन साहब ने जो लिखा हुआ आर्टिकल है 2022 का, और उसमें मैंने आगे एकेडमिक अचीवमेंट के नीचे एक डॉट नज़र आ रहा है ब्लैक कलर का, जो ये बताता है कि इस पेपर में स्टूडेंट की अचीव एकेडमिक अचीवमेंट का ज़िक्र मौजूद है, सोशल एडजस्टमेंट का ज़िक्र भी मौजूद है, लेकिन ये इसका फिनोमेना एटीट्यूड टू चेंज नहीं था, उसका कोई ज़िक्र इस आर्टिकल में नहीं है। ये स्कूल काउंसलर्स पे भी की गई रिसर्च नहीं है, इसमें इससे मेरे क्वेश्चन से मुतल्लिक कोई सोल्यूशन भी सजेस्ट नहीं हुआ हुआ। तो इस तरीके से मैंने तमाम पेपर जो मैंने इकट्ठे किए रिव्यू ऑफ लिटरेचर के लिए, उनको मैं मैप करता हूँ इन चीज़ों के अगेंस्ट जो मैंने इस टेबल में लिखी हैं। और अब आप इस पे पूरे टेबल पे नज़र डालें तो आपको पता चलता है कि एकेडमिक अचीवमेंट वाली बात उन तमाम पेपर्स में मौजूद है जिनको मैंने रिव्यू किया है। सोशल एडजस्टमेंट की गुफ्तगू भी तकरीबन सब में मौजूद है, एक दो को छोड़ के, लेकिन हर पेपर स्कूल काउंसलर्स के बारे में नहीं है। उन्होंने जो सॉल्यूशंस प्रोवाइड की रखे हैं वो भी मेरे जो मैं सॉल्यूशन देना चाह रहा हूँ, जिस चीज़ के बारे में स्टडी करना चाह रहा हूँ, उससे रिलेटेड हैं और कई जगहों पे नहीं है। अच्छा, अब मुझे इसमें इस मैट्रिक्स में ये तो पता चल रहा है कि किस पेपर में किन वेरिएबल्स का जिक्र है।
ये नहीं इस मैट्रिक्स में पता चलता कि वो ज़िक्र है क्या। एक्चुअली उन्होंने एकेडमिक अचीवमेंट की बात की तो वो बात की क्या है, ये यहाँ नहीं नज़र आ रहा। तो ये मुझे एक जेनेरिक पिक्चर तो देता है कि आपके सिलेक्टेड पेपर्स आपके वेरिएबल पे बात करते हैं या नहीं करते, बात क्या करते हैं ये नहीं पता चल रहा। इसको अगर आप फर्दर डिटेल शक्ल में करना चाहें तो लोग इसकी यूं शक्ल बनाते हैं वर्टिकली। अब बजाय इसके कि आप सिर्फ़ और सिर्फ ऑथर्स के नाम ले लें, आप उस पेपर की कुछ और डिटेल्स भी इकट्ठी करते हैं जो आपको थोड़ी तफसील से बताती हैं कि इस रिसर्च पेपर में या इस किताब में, इस आर्टिकल में मुख्तलिफ़ पहलुओं पे गुफ्तगू की क्या गई है। मसलन वर्टिकली तो आप देखिए उसी तरह ऑथर्स के नाम है और ईयर ऑफ पब्लिकेशन है, लेकिन उसके आगे फिर ये अगला हेडिंग, अब मैंने उसके वेरिएबल्स नहीं रखे, रिसर्च के कंपोनेंट्स रख लिए हैं सारे कि क्या उसके अंदर थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क मौजूद है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क मौजूद था, क्या रिसर्च या क्वेश्चंस लिखे हुए थे, क्या मेथडोलॉजी बताई हुई थी, मेथडोलॉजी बताई तो क्या उसके आगे एनालिसिस वगैरह के तरीके बताए कि नहीं बताए, कंक्लूजन्स ड्रॉ किए तो क्या थे उसके, इम्प्लीकेशंस क्या बताई। तो मैंने हर पेपर के आगे मसलन थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट या कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क के नीचे ये नहीं कहा कि है कि नहीं, ये बताया कि उसमें लिखा क्या हुआ है। रिसर्च क्वेश्चंस या हाइपोथेसिस के नीचे ये नहीं कहा कि रिसर्च क्वेश्चन बने हुए थे, टिक नहीं लगाया, डॉट नहीं लगाया, बल्कि लिखा कि रिसर्च क्वेश्चन क्या थे, उन्होंने मेथडोलॉजी कौन सी यूज़ की, मेथडोलॉजी इस्तेमाल की, सिर्फ ये नहीं बताया मेथडोलॉजी कौन सी इस्तेमाल की। और अब आप देखिए कि इसके अंदर मैंने वो जो पीछे वेरिएबल्स पिछले मैट्रिक्स में थे वो यहाँ नहीं नज़र आ रहे आपको, क्योंकि वो जब मैंने रिसर्च क्वेश्चन या हाइपोथेसिस डाल दिया, पीछे मैंने उसके थ्योरेटिकल कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क बन के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी, तो उन वेरिएबल्स का जिक्र वहाँ आ जाना है खुद ही। तो इसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है वो रिसर्च पेपर के या थीसिस के कंपोनेंट्स हैं, और फिर हर कंपोनेंट के अंदर तफसील मौजूद है कि इस कंपोनेंट में क्या लिखा हुआ है। तो ये वाला टेबल भी रिव्यू ही रिव्यू मैट्रिक्स ही है, लेकिन इस रिव्यू मैट्रिक्स का स्ट्रक्चर पिछले वाले रिव्यू मैट्रिक्स के स्ट्रक्चर से नहीं मिलता। जो बात आपको इन दोनों मिसालों में से सीखनी है वो ये है कि आप जब भी Literature Review के लिए बैठें, मटेरियल सर्च कर लेंगे, उसके बाद उसमें से सेंस डेवलप करने के लिए आप इस तरह का या इसी कॉन्सेप्ट पे बना हुआ कोई और मैट्रिक्स बनाएंगे।
और उस मैट्रिक्स के अंदर आप हॉरिजॉन्टली वो चीज़ें लिस्ट करेंगे जो आपकी रिसर्च को समझने में, आपकी रिसर्च के मुतल्लिक प्रीवियस रिसर्चेस को समझने में आपके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। तो आप कोई भी टाइटल्स ऐसे सजेस्ट करेंगे हॉरिजॉन्टली जिनमें अगर इंफॉर्मेशन लिख दी जाए तो वो आपके लिए हेल्पफुल हो। और फिर मैं हर पेपर के अगेंस्ट ये मैट्रिक्स बनाऊंगा और इसके एंड पे जब ये सारा मैट्रिक्स मेरे सामने पड़ा होगा तो मैं बड़ी आसानी से ये डिटरमिन कर सकता हूँ कि कौन से रिसर्च पेपर में किस तरह के कंक्लूजन्स हैं, वो कंक्लूजन्स आपस में कितने मिलते हैं और मेरे जो क्वेश्चंस हैं उनको एड्रेस करने में कितने हेल्पफुल हैं। आपको गैप्स आइडेंटिफाई करने में इससे मदद मिलेगी और इससे एक फ़ायदा और ये होगा कि आप उन चीज़ों को रीडू करने में नहीं पड़ेंगे जिनको लोग पहले ही बहुत दफ़ा इस्टेब्लिश कर चुके हैं, साबित कर चुके हैं। तो आप अपनी रिसर्च में वक्त उस पर ख़र्च करने की बजाय गैप्स ढूंढ के उन गैप्स को एड्रेस करने में आपको हेल्प मिलेगी। तो ये एक activity is one of the kind of activities जो लोग अपने रिव्यू ऑफ लिटरेचर को ऑर्गेनाइज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं।